हेलो ग्लास, आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं भारत के प्राचीन इतिहास को एक्चर में हम इतिहास को समझने के लिए इतिहास के काल खंडों को तीन भावों में बाट लेते हैं ताकि हमें सुविधा हो और आसानी से हम इतिहास को समझ सकें वो तीन कालखंड है प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधनिक इतिहास हम लोग भारत की इतिहास की बात कर रहे हैं तो यहां भी हम प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधनिक भारत की इतिहास की बात करेंगे पिशले lecture में, first lecture में मैंने बात की है कि किस तरीके से इतिहास के कालखंडों को बांटा जाता है और किस तरीके से dating system तयार की जाती है, मतलब तारीख का एक करम decide किया जाता है AC और BC की बात की जाती है, यानि ईसा पूर्व और EC की बात की जाती है और इस पर हम लोगों ने पूरा एक लेक्चर डिवोट किया है जिसे आप जरूर वेट आज की क्लास में हम बात करेंगे भारत के प्राची नितिहास और हम भारत का प्राचीन इतिहास सुरू करें, उससे पहले जरूरी है कि हम यह जान लें कि भारत का जो नाम पड़ा, वो नाम करन कैसे पड़ा, तो हम लोग आज में फोकस कर रहे हैं नाम करन करन, और पूरा डिस्कुशन हमारा भारत के नाम पर जाएगा आज का, तो आप हेडिन डालें भारत का नाम करन, और कैसे नाम करन पड़ा, मैं कुछ ऐसे पहलू उताओंगा, आपको मज़ा भी आएगा क्लास में, इसके कुछ डिफरेंट पहलू है नाम करन के, और मैं बोलता चलता हूँ, आप सुनते चलें, सबसे पहला पहलू है कि बहुत प्राचीन में हम जाएं, महा भारत से जब इन की बात कर रहा हूँ, महा भारत हुआ यह यह, कि प्राचीन समय में दुस्यंत नाम के सासक थे, कहा के सासक थे हैं, तो हस्तिना पूर के सासक का विबाव हुआ सखुतला और इन्हें पुत्र प्राफ्ती दिनका नाम था बड़त, वो और भरत के प्रताप पुंद के कारण उनका समराज बहुत फूला फला विक्सित हुआ उनका पुरा समराज भरतवर्स और वही भरतवर्स भारत कहला गया तो इस तरीके से पहला हमें कॉंसेट्ट मिलता है भारत अब ये बात हुई है तो मैं थोड़ा सा इस चीच को और इस भरत के बाद कौन आये सांतनु आए संटनु आए कि माना जाता है कि संटनी रिसिट पुत्र थे और बड़ी कहानी है स्राफ वगएर वाली कहानी पर ने अब संतनु का विभा हुआ गंगत मा के साथ यर गंगत प्वेवी के साथ अब यह कहानी थोड़ा पौरानिक कहानी है और इसका concept पुराने जन्म से हैं कि पुराने जन्मी ने स्राप मिला था और श्राप के कारण इन्हें आना पड़ा धर्दी लोग में और इनका विवाव हुआ अब अब यहां पर एक कहानी वसूओं की भी आती है, वसूओं को भी सराप मिला था, वसिस्ट रिसी ने उन्हें सराप दिया था कि वही उनकी नंदनी गाय को इन लोगों ने वसूओं ने क्या किया था, नंदनी गाय को वसूओं ने क्या किया था, चोरी कर ली थी, उन वसूओं को सुराप दिया गया था कि आपको आपने जो क्रित्य किया है यह मृत्य लोग वाली क्रित्य है यह जो क्रित्य मनुष्य करता है और आपने ऐसी क्रित्य किया है तो आपको मनुष्य लोग में जाना परेगा और आपके चलते यह सभी वसु को दंड भोगना था मृत्य लोग जो नेचर को सभालते हैं तो वह जो आथ वह फिर घंगा मां के पास गए तो उन्होंने बोला कि कि भरी हम तुमको तारेंगे तुमको अपने कोख में जन दे कर अपने कोख से तो जब सांतु ने और गंगा जी का विवाव हुआ तो सर्थ रखी गई थी गंगा जी के द्वारा कि भी हम कुछ भी करेंगे आप उसमें टोकेंगे नहीं तो जब उन्हें पुत्र प्राप्त होते रहे होते गए तो साथ पुत्रों को उन्होंने गंगा नदी पर पहा दिया और जब आठ्वें पुत्र की बारी आई तो सांतनु जी ने टोक दिया जिसके चलते गंगा जी चली गई और अपने पुत्र को साथ ले गई फिर वहां अस्वार के लोग में उनकी अच्छी सिच्छा जिच्छा होई बात में फिर वो यहां छोड़ गई सांतनु जी के पास तो वो पुत्र ही देवरत या भीस में कहले और इसकी कहानी आप लोग महा भारत में तो देखी रहे हैं और इन से जुड़ा हुआ और तथ्या जानते हैं तो यह पूरा हस्तिनापुर का कॉंसेट मैं ने बता दिया फिलाल हमें तो यह ध्यान रखना है कि दुस्यंत के को हिस्ट्री को ऐसे ही बना सकते हैं अब दूसरा तर्थ हम आते हैं दूसरा तर्थ हम लोग पुरानों से उठाते हैं यह विश्णु पुरान में जाते हैं तो पुरानों में बोला गया है कि समुद्र से उत्तर का हिस्सा समुद्र से उत्तर का हिस्सा और हिमालय से पुरान है साथी साथ मज से पुरान है इन पुरानों में हमें थोड़ा सा जानकारी किनके बारे मिलता है भगवार के आवतारों के बारे में और बेसिकली हमें मिलता है यहां पर परसुराम जी के बारे में जो छट्वे आवतार माने जाते हैं भगवार पिश्णों के अब क् क्या था मैं कॉंसेट्टेक बताता हूं जब जमदगनी रिसी और रेनुका मा कह सकते हो इनका विवाव हुआ पांच संतान हुई पांच संतान में एक संतान कौन थे पर उपर सुराम दे थे अब मारेनुका से गलती हो गई वो एक किसी राजकुमार पर मोहित हो गई हां रिस गला काटने को बोला और जब सबने मना कर दिया तो परसुराम से पहले ही उन्होंने क्या करा लिया प्रंग दिलवा लिया या आप कहते हो बचन दिलवा लिया कि आप मेरी बात मानोगी जो भी मैं बोलूँगा तो फिर उन्होंने परसुराम दी से बोला कि अपने फरसे से काड़ और वह फरसा उन्हें मिला था भगवान से उसे तो एक कहाणी आप लोग जानते होंगे पर ऐसरामदी ने अपने फरसे से माँ का भी गला कार दिया थो बात में यह इछा जाता है कि उन्हों वापस से जब वह ने अपनी पिता जी की बात रख डी पिता जी की बात ली- तो वापस योट में भुणा सुझ कू आप तो वापस सी हुझ हुझ आयए न आ हुझ आति जिंदा करने के बात कही थी और जिंदा हो गई थी यह कहानी इस्ते दुखी होकर या इस रचना से क्रोधित होकर कि कि परशुराम जी ने सहस्त्रारजुन की सभी हो जाये कार्ड़ी थी, सहस्त्रारजुन का वद कर दिया था, इससे सहस्त्रारजुन का समाज के जो चैत्री था वो कुरूधित हुए, ठीक है, लेकर उससे पहले ये बात जंदद्नी जी को पता चली तो उन्होंने इसका पष् और इसके बाद उन्होंने छत्रियों के मुलनास का प्रण लिया, और कई बार छत्रियों का मुलनास किया, तो ये सब कहानिया जुड़ी हुई हैं, जो आप जानते हैं, ये पुरानों से जुड़ी हुई हैं, और ये चीज में विष्णु पुरान साथी साथ आपको पुरान में देखने को मिलता है, अब मैं ये रिफ्रेंस इसली दे रहा हूँ कि आगे मैं बताओंगा, ये सब बाते होगी, ठीक है, ये दूसरी कहानी आपकी पुरानों से जुड़ी होगी, ये दो कहानी आपने देख ले, तीसरी बात हम करते हैं, भारत के नाम करन की, औ फिर आप ऐसा कहो जो वहां का प्रमुख जन था, तो प्रमुख जन का नाम भारत था, उस प्रमुख जन के नाम से भारत वर्स ये भारत बन गया, क्योंकि उस प्रमुख जन का नाम भारत था, ये आमे डिक वेद से पता चलता है, तो ये तीसरा पहलू हो गया भारत की ना पुरा देख्वारत के लाया जैन परंपरा में भारत कए और प्रिस्थ पर्मनुंए बात कर्ते हैं पुत्क करते हैं यहिए repों क्या सबसुट også जम्बू दीब क्या गया है और क्या बोला गया है कि जो चंद्रकुप्त मौुरे थे, वो जंबू द के सा सकते हैं, और इतना ही नहीं, बाद में असौग के अभी लेखों से भी पता चला है, असौग ने अभी Лेखों में जंबू दीब सब्ड का प्रयोग किया है भारत के लिए, इस तरीके से जंबू दीब, जंबू माना ज चीजे भी बता दूगा, एक समराइज quickly मैं कर दूगा कि क्या कि आप याद रखें, अभी थोड़ा interesting history बने, starting है, थोड़ा समय, यही reason है कि मैं इस चीजों को relate कर रहा हूं, different पहलों के साथ, ताकि आप इसको interesting बनाएं, ठीक है, और आप लोग साथी साथ इसको share और like link यह सब करते रहें, ताकि यह चीजें ज्यादा लोगों तक पहुँचे, चलिए, next हम लोग पहलो लेते हैं, six पहलो लेते हैं कि किस तरीके से भारत के नाम की बात और होती है, कहा होती है, तो कौन बोला भारत को सब्थ सेंधों, एक तो आरे बोलते थे, और आरे के अलाबा भारत को सब्थ सेंधों बोला गया है, फार्सीयों की पुस्ताइब के और यहां पे एक important पहलो आपको मिलने वाला है, मैं इस फार्सी पुस्तक का नाम आपको बताने वाला हूं, इस फार्सी पुस्तक का नाम है जिंद आवेस्ता, ये एक important concept होगा, और बात में जब हम सुरोद क की बात करेंगे तब भी हम जिन दावेस्ता की बात करेंगे और पूछा भी जा सकता है कि फार्सी ग्रंती की पुछ्टक है इन में से तो जिन दावेस्ता है जिन दावेस्ता में भारत के लिए जिस सब्द का प्रयोग मिला है वो सब्द सेंदों सब्द का प्रयोग है तो यह सात्वा मेंêu ऐस को आर्यवर्द कहा जता है तो कौन से कहा जाता है तो आप नर्मदा नदी नर्मदा नदी आप सब जालते हो अमर्विंटक से निकलती है उस नर्मदा नदी के उत्तर का पूरा छेत्र आरे वर्त है ऐसा हमें देखने को मिलता है साथी साथ ब्रह्मु वर्त हमें एक और नाम देखने को मिलता है भारत के लिए और हमें कहीं कहीं प्राचीन ग्रंथों म कि यह चिए की बिलुक्त या हमें नहीं पता चलता है इनके बारे में लेकніn कि प्राचीन कावमिय नदिया बैठती थी, तो सरस्वतिय नदी और दिस्वतिय नदी के जो बीच का छेत्र है, जो भुभाग है, उसे बोला जाता था ब्रह्मवर्थ, तो ये आठ पहलू अब तक मैंने आपको बता दी दी, चले, नाइन पहलू अब हम लोग लेते हैं, और इसमें हम ब्रह्मवर्थ सी देश की बात करते हैं, ब्रह्मवर्थ सी देश, तो ब्रह्मवर्थ सी देश किसे बोला जाता है, ये देखते हैं, तो ब्रह्मवर्थ सी देश भारत का वो हिस्सा है, जो गंगा और यमुना नदी के द्वारा सिंचित भार है, तो गंगा यमु लेते हैं भारत के नाम करेंगा तो भारत को मध्य देश बोला जाता है तो भारत को मध्य देश कब बोला जाता है तो ये बात आप जाम लो कि भारत को हिमाले से सुरू करते हैं भारत को और भारत को हिमाले से सुरू करके विंध्याचल तक को यदि हम भारत के हिमाले से सबसें उपर और बिन लिए फ्रावर्वस्रीन परवस्रे में भी आती है आपको इसे हग्ंद क्लियर हो सब्सक्राइब कर रहा हूंります सताब्दी का मतलब क्या है तो आठवी से ग्यार्वी सताब्दी के बीच में अगी तो लेटिस्टी कह सकते हो ही एक हजार आठ सव से साथ सव से एक हजार के बीच का समय तो इस समय क्या बोला भारत को हिंदुस्तान कि होने बोला भारत को हिंदुस्तान तो अरब बासी जो आ इसके बाद हम बात करते हैं इंडिया, भारत को इंडिया किस ने कहा, तो जो इरानी थे, अखामनी इरानी, तो अखामनी इरानी ने सिर्फ सिंदु नदी के सिंचित छेत्र को इंडिया कहा, लेकिन बात में यूनानी सास्कों ने संपूर्ण भारत के लिए, मतलब इंडिया की boundary किसे बोला था इंडिया की boundary रेखा किसे बोला था हिंदुकुस परवत को बोला था कौन सा हिंदुकुस परवत वही हिंदुकुस परवत जो अफगानिस्तान में आता है और हिंदुकुस परवत के लिए नहीं सब्रेवक किया था इंडियन काकेसस इंडियन काके करें मतलब भारत की बौंड़ी को अफगानिस्तान से सुरू हुआ है कि में द्वारा युना जानेयों का मतलत कि भारत की बॉंड़ी कहा से सुरूख हुती है हिंदुकुस पर्वत से तो यह द्राम रखेंगे आप के लिए निहोंने बोला सिन्टुूंगलिन इसी हिमाले के लिए नहीं उने बोला सुंगलिन हिंदी पर लिक लिए इनने सब को भी हिंदी में लिक सकते हैं आप सिन्टू इससे आप लिखेंगे इन तुझ यह सब्द प्रयोग हमें देखने को मिलते हैं और इन्हों ने शुर्वात हिमालय से यानि सुंगलिन से माना है तो जिस तरीके से युनानियों ने शुरुवात इंडियन काकेशस से माना है जो बत्वान में हिंद्र कुस्परवत है वैसे हिमालिया के लिए या हिमालिया को बॉंडरी स्टार्टिंग इनिश्यल बॉंडरी वनना था कि होने चींद बस को ठीक है यह आप रहे आपको एक और बात में चल बताना चाहूंगा तो सिंदू नदी का सिंचित छेत्र था सिंचित गुभाग था उसको यह लोग ती एंचु बोलते थे सिंचित छेत्र को ती एंचु बोलते थे तो यह भारत के नामकरण के कुछ पहलू थे जिनमें जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है मैं वह फूकस करने बाला हूँ अब तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पहलू यह है कि भारत के लिए इंडिया सब्रकिस ने प्रोग किया तो स बहुत हैं तो यह दो इंपॉर्टेंट पहलू है कि भारत के लिए इंडूस्तान सब्रकिस ने प्रोग किया था तो भारत के लिए हिंदैंस्तान सब्दकोल faac तो सोग के अभीलेक से हमें जारद़तारी मिलती है अफॉक है जलता ये बहुत हमें बुला गया है एक और अभिलेक हमें मिलता है खारुल के साहस खा़ arglapila all u लिख सा सक तो का अभीन नां क्या है साइड आपको पता हो नहीं बता है लिख ले और से सबलें नहीं तो कंद रिकारएं इस अभीनक में है इस हमें मैंने वर्ष सब्तिका प्रयोग देखने को मिलता है तो भारत वर्ष सब्तिका प्रयोग हमें देखने को मिला है भारत के लिए कुछ और अभिलेक हम लोग लेते हैं तो इरान में अभिलेक हमें मिला है और इरान के उस अभिलेक का नाम है ससामी राजवन्स का अभिलेक ससामी राज राजवन्स का विलेख हमें इरान से काथ हुआ है और इस इरानी राजवन्स के विलेख में हमें भारत का जिक्र देखने को मिलता है भारत की बात हमें देखने को मिलती है इसी तरीके से भारत की बात हमें एक और पुस्तक में भी देखने को मिलती है उस पुस्तक का नाम है प वेदों को भी समझने में मनद करती है तो पाड़नी द्वारा रचित अस्तत ध्याई में देखें तो भारत को एक प्रांथ के रूप में प्रस्तुत किया गया है और भारत को प्रांथ बोला गया है देश की जगए ठीक है इसके अलाबा मैं कुछ विदेसियों के बारे में ब ने किया बोला विदेसियों में क्या क्या कहा तो एक बार में क्विक्ली समराइज कर रहा हूं कि कौन-Kदश सी क्या कह mathematics पहला वीदेसी तो आप लिक्धे आरियर जिन्होंने सब्सेंदों कहा आ mean पहलों को जंस नहीं कि आ निवासी बोला जयता है कुछ लोगारेयों को मध भारत मध्य एसिया से आया हुआ यानि इरान का निवासी भी बोलते हैं तो अलग-अलग मत हैं इनानी फिलाल आप लोग अभी समझे आनियों को इसके बाद दूसरा है अरब बासी अरब बासी ओने भारत को क्या कहा है पता होगा आपको हिंदुस्तान कहा है अरब बासी ओने लिएड करते थे यौनानी को इंडिया ब्हारत के लिक्रहें यूआ है इसके लावाथ चाइना के दो व ा या यां तू भूला मैं सिंदो नदी को दिसे माले को क्या बोलता है संग्लीं बोला है पून रजी से सिंचित र시के को क्या बोला है, तियन्चु बोला है, तो इतना ज्यादा दो मत याद करें आप, बस इतना इक्रीज़ याद करने कि , ने भारत को सब्संद्धी बोला। अरब्वास्यों ने हिंडूस्तान और उन्डिया यूनानियों ने वहारत कि भॉण्री किसे बोल भॉला है व्योप्षवर्वत को एंडेया निचाइन के विस्टर्स ने बॉंड्री किसे बॉला हिमाले को यह क्या पॉलते थे या फिर हिंदी हें इन हो इन कीशे भलanieوس और इनि हो ने किसे बुल और इंडियन का केस जिसेिव पढे ड़ोग involve जिसे आप बोलते हो आज Hindu कुष परने को जिसे चाइना सुन्गिलीन कहता था उसे आप पोलते हो आज हिंवाल को यंर्ठ सब्सक्राइब कर देता हूं तो पहले तो मैंने डिफरेंट पहलू आपको दिये कि भी दुस्यंत्र की साधी हुई सरकुंतला जी के साथ और सरकुंतला जी के पुत्र हुए भरत और भरत के नाम पे भरत वर्स पड़ा ये हमें हस्नियापुर्ट की बात महाभारत से ब्लाउ तीसरा हमने पहलू देखा और हमने पाया कि जब एतिहासिक ग्रंथ में हम रिगवेट की बात करते हैं तो रिगवेट में हमें पता चलता है कि जो वहां के मूल जन थे प्रमुख जन थे उनका नाम भारत था इसकी पूरा देश भारत कहला है इसी तरीके से चौथा पहलू उनके नाम से पूरा देश भारत पड़ा जब हम जैन ग्रंथ की बात करते हैं तो जैन ग्रंथ में हमें पता चलता है और एक पुस्तक लिखी गई है किसके लवड़ा है चंद्रजी के लवारा और परिस्ट परबन उस पुस्तक का नाम है जिस पुस्तक से हमें पता चलता ह और इतना ही नहीं असो के अभिलेक से भी हमें भारत के बारे में जम्बुदीब सब्द का प्रयोग मिलता है और उस पुस्तक में बोला गया है कि जम्बुदीब का जो सासक था वो कौन था चंदकुप तुम औरे था कि इसके वादब हम बात करते हैं सब्ध संधो सब्द के प्रयोग की तो सब्रेज और फार्षी खुष्तक जिंद आवेस्टां विए हैं सब्ध सब्थ psic का प्रयोग है और फार्षीयोन भारत के लिए हिंदू सब्द का प्रयोग जह है ये बहुत धिए भी आप धेया थो इसके लाब हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के लिए सब्ददक्रयोग किया गया है दो लोग couldons को पहले तू सिंद सिंजित चेत्र के लिए प्रयोग किया गया है आप कहेंगे इराणी और इराणी शासक का नाम क्या था कौन से सा सकते ये लोग आप याद रखें हकामनी वंस के या इरानी हकामनी सा सकते लेकिन संपूर्ण भारत के लिए इंडिया सब कप्रोगा रहा है तो यूनानियों की दौरा आ रहा है इसके लाब हम आरिवर्थ की बात करते हैं तो नर्मदा नदी के उत्तर का चेत्र और अगरे ब्रमपात कि बात करते हैं तो सरसवति नदी द्रिसवति नदी के बीच का चेत्र जब हम भारत के लिए बात करते हैं जो हमाल्य की बात करते हैं वींद्याचर सथी सिर्लिप कर चिजनेंत तो हिमाले से विंध्याचल का हिस्सा क्या कहलाता है मध्य भारत कहलाता है ऐसा हमें देखने को मिलता है इसके लाब भारत के लिए जो सब्ध हिंदुस्तान प्रियोग किया गया है और सिंधू प्रियोग का जो प्रियोग आया है वो किसके तोरा आया है आप कह सकते हो कि फार रावडियों ने भाडरें के शरुवा Хिंद पर्वत के ली moving सपर्वत इंडियनिक को से ढबिन होने इसकेमिलें Kaline हो इसके लावड में भात करते हैं इसकेजों लोग बात करते हैं इराणी के इरानी में कि यह सबसे इंपौर्टेटंट नहीं है जरकुन इस्टक थे लिए झुमिलेएंट को सबसे कि पॉछ इंपोर्टेन्ट है वो ये है कि भारत के लिए हिंदुस्तान का प््रयों किस ने किया तो याद र Suz creatures प्रत के शोलिस्टामτε को किस ने किया तो हुलिस्टी के लिए भारत की भारत के निच की प्रयोड किया है युनानियों के द्वारा तो यह दो दो पॉइंट बहुत इंपॉटेंट है जो अक्सर पूछे जाते हैं जम्बू दीब की बात ही दिखी जाए कि जम्बू दीब का प्रयोग कहां देखने को मिलता है तो परिस्ट परवन आप यह ध्यान रखिएगा परिस्ट परवन पुस्टक में जो की हेम चंदेज द्वारा लिखी कियी है इसके लाव अभिलेग से जुड़े हुए जो कांसेट में दिये कि हाती घुमपा भिलेग में भारत वर्स प्रयोग किया गया है खारविल के हाथी मुपा भिलेक में, इसके लाब जो मैंने सासामी राजवस के भिलेक में बात की, वो ध्यान रखिएगा, कि भारत का जिक यहां मिलता है, ठीक है, तो इतना आप लोग ध्यान रखेंगे, तो इनफ है भारत के नामकरन के संदर में, तो मैंने आज प्रयास कि प्रिजेंट करूँगा, लेकिन कंटेंट में लिउसेंट कराऊँगा, क्योंकि एक अब्रिविएटेड फ़र्म में लिउसेंट हमें मिलती है, और मैक्सिमन कॉम्टी के एक्जाम को यह कवर करती है, तो ठीक है, कोब, कि यह आप जेर करते रहेंगे, और आप अच्छा सी ुटेड़ हैंगे, क्योंकि और्विएटेड़ और यह एकिन।